आज हम बनाने वाले हैं नींबू का खट्टा मीठा तीखा अचार, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी होता है और खाने के साथ कोई भी अचार ना हो तो खाना बिल्कुल अधूरा होता है। तो आज मैं दो तरह का नींबू का अचार बनाने वाली हूँ, खट्टा और तीखा बिल्कुल मसाले वाला, और एक तरह का मीठा अचार बनाएंगे हम। तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को। हेलो फ्रेंड्स, मैं सोनी, Soni Food style में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। नींबू का अचार बनाने के लिए यहाँ मैंने 500 ग्राम नींबू लिया, को अच्छे से मैंने धो लिया है और बिल्कुल अच्छे से साफ़ कर लिया है। जो भी आप नींबू अचार के लिए लें तो वो बिल्कुल साफ़ होने चाहिए। तो अब हम इन्हें कट कर लेंगे, बिल्कुल साफ़ करके तब हम कट करेंगे। अच्छे से पानी इनका पोंछ लेना है। तो आप कट कर लेंगे। एक नींबू के मैं 4 टुकड़े कर रही हूँ, यानी कि 4 भाग कर रही हूँ। आप चाहें तो और छोटे कर सकते हैं या फिर आप 2 टुकड़े भी कर सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो। लेकिन जितने छोटे टुकड़े हम करेंगे तो ज़्यादा वेस्ट नहीं होगा अचार। तो मैंने इसको अच्छे से कट कर लिया है और अब हम इसके बीज निकाल लेंगे, या तो आप चाहें तो निचोड़ के इसके बीज निकाल सकते हैं और फिर उस रस को आप यूज़ कर लीजिए। इनमें ही हम वापस डाल देंगे नींबू में। तो निकाल लेते हैं इनके बीज। बीज निकाल लेंगे तो ज़्यादा कड़वा अचार नहीं लगेगा। तो बीज मैंने निकाल लिए हैं। अब हम 2 जार लेंगे, क्योंकि अलग अलग हम अचार बनाने वाले हैं। तो इनको मैंने बिल्कुल अच्छे से गर्म पानी से धो के अच्छे से सुखा लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे, आधे आधे करके हम इसमें डाल लेंगे। अब इसमें हम एक एक चम्मच नमक डाल रहे हैं, तो नमक डाल लेते हैं। दोनों में एक एक चम्मच हम नमक डालेंगे। अचार में नमक थोड़ा ज़्यादा ही होता है, तो जिस चम्मच से हम खाना खाते हैं उसी चम्मच से एक एक चम्मच मैंने नमक डाल लिया है। अब हल्का सा निचोड़ लेंगे ताकि नमक अच्छे से मिक्स हो जाए। मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और एक एक चम्मच मैं इसमें चीनी डाल रही हूँ दोनों में, ताकि ज़्यादा खट्टा ना लगे, क्योंकि नींबू ज़्यादा खट्टे होते हैं तो ज़्यादा खट्टा ना लगे, तो एक एक चम्मच हम चीनी डाल लेंगे। तो दोनों में मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इन्हें हम 15 दिन के लिए धूप में रख देंगे, या फिर आप घर के अंदर भी इसे रख सकते हैं, पर हर रोज़ हम इसको ऐसे मिलाते रहेंगे, या चाहें तो सूखे चम्मच से इसको एक बार चला सकते हैं हम। अब हम 15 दिन के लिए इसे धूप में रख देंगे।
15 दिन हो गए हैं, देखिए बिल्कुल अच्छे से ये सॉफ्ट हो गए हैं। आप देख पा रहे होंगे बिल्कुल अच्छे से ये सॉफ्ट हो गए हैं 15 दिन में। अब हम एक बड़े से बाउल में इसे निकाल लेंगे और इसमें हम मसाले ऐड कर लेंगे। तो यहाँ मैंने एक छोटी चम्मच अजवाइन ली है। अजवाइन आप ज़रूर डालना, बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आएगा और खाने को डाइजेस्ट करने में अजवाइन हेल्प भी करता है। 2 बड़े चम्मच मैंने यहाँ सौंफ लिए हैं, सौंफ डालेंगे। अगर आप चाहें तो इन चीज़ों को हल्का सा भून कर क्रश करके भी आप डाल सकते हैं। 2 बड़े चम्मच मैंने यहाँ लाल मिर्च पाउडर लिया है, वो डाल लेंगे। 1 चम्मच मैंने सौंठ पाउडर लिया है, यानी कि अदरक का पाउडर, वो डाल लेंगे। अगर आपके पास सूखी अदरक है तो आप वो डाल सकते हैं उसका पाउडर बना के। 1 चम्मच मैंने काला नमक लिया है, सादा नमक हमने पहले डाल लिया था, 1 चम्मच अब काला नमक डाल लेंगे। 1/4 छोटी चम्मच कुटी हुई काली मिर्च और 2 चम्मच मैं यहाँ चीनी डाल रही हूँ ताकि ज़्यादा खट्टा खट्टा ना लगे, क्योंकि नींबू बहुत ज़्यादा खट्टे होते हैं। तो अगर 1 से 2 चम्मच हम चीनी डालेंगे तो बिल्कुल अच्छे से बैलेंस हो जाएगा। तो अब ये मसाले वाला अचार बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इसे एक जार में भरकर रख सकते हैं। अगर आपको मसाले वाला चाहिए तो आप मसाले वाला ऐसा ही छोड़ सकते हैं। तो मैं इसमें से आधा निकाल रही हूँ क्योंकि आधा हम मीठे वाला बनाने वाले हैं। तो ये मसाले वाला बनकर बिल्कुल तैयार है। इसे हम रख देंगे और बाकी बचे में हम चीनी डाल लेंगे। तो 6 चम्मच मैं चीनी डाल रही हूँ क्योंकि जितने नींबू होंगे उतनी ही हम चीनी डालेंगे। अब अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और इसे हम जार में भर के रख देंगे। ये मीठे वाला अचार तैयार है। ये मीठे वाला डाल दिया है मैंने और ये हमारा मसाले वाला है। अगर आपको मसाले वाला चाहिए तो ऐसे रख सकते हैं, अगर मीठे वाला बनाना है तो आप ऐसे बना सकते हैं। अब दोनों को हम 15 दिन के लिए धूप में रख देंगे। 15 दिन हो गए हैं, अचार बिल्कुल तैयार है। ये मसाले वाला है और ये हमारा मीठे वाला। देखिए चाशनी बिल्कुल अच्छे से बन गई है। तो अब हम जब भी इसको निकालें तो सूखे चम्मच का इस्तेमाल करें ताकि ये अचार ख़राब ना हो। तो ये मसाले वाला है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। देखिए बहुत ज़्यादा टेस्टी है। आप ऐसे बना सकते हैं अगर आपको मसाले वाला पसंद है तो, और अगर आपको चाशनी वाला यानी कि चीनी वाला पसंद है तो आप ऐसे बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है ये भी।
nimbu ka khata meetha तीखा अचार बिल्कुल तैयार है, आप इसे खा सकते हैं। 15 दिन आप इसे धूप में रखिए और बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा, तो आप इसे खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने हैं दोनों अचार। उम्मीद करती हूँ आपको बहुत पसंद आए होंगे। आपको कौन से वाला पसंद है, मसाले वाला या फिर मीठे वाला, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ ढेर सारे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इसे फैमिली में, फ्रेंड में, और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।